कोरोना महामारी के दौरान बॉलीवुड एक्टर सोनू सूद जरूरतमंदों के लिए मसीहा बनकर सामने आए। कोरोना लॉकडाउन के दौरान उन्होंने हजारों जरूरतमंदों की मदद की, लेकिन हाल ही में सोनू सूद ने कुछ ऐसा कर दिया जिसके बाद से उन्हें Social Media पर ट्रोल किया जा रहा है। उनका वीडियो वायरल हो रहा है और उनकी आलोचना हो रही है। इतना ही नहीं, अब भारतीय रेलवे ने भी सोनू सूद को फटकार लगाई है। दरअसल सोनू सूद ने अपने ट्विटर अकाउंट पर एक वीडियो पोस्ट की थी। इस वीडियो में वह चलती ट्रेन के दरवाजे पर बैठे नजर आ रहे हैं, लेकिन Social Media यूजर्स को उनका ये अंदाज बिल्कुल पसंद नहीं आया। लोगों ने उन्हें तमाम तरह की प्रतिक्रियाएं दी और अब रेलवे ने भी फटकार लगाई है। रेलवे ने एक ट्वीट में कहा है, प्रिय सोनू सूद, देश और दुनिया के लाखों लोगों के लिए आप एक आदर्श हैं। ट्रेन के पायदान पर बैठकर यात्रा करना खतरनाक है। इस प्रकार की वीडियो से आपके प्रशंसकों को गलत संदेश जा सकता है। कृपया ऐसा न करें। सुगम एवं सुरक्षित यात्रा का आनंद उठाएं। रेलवे और Social Media यूजर्स की नाराजगी के बाद सोनू सूद ने माफी मांगी है। सोनू सूद ने एक ट्वीट में कहा है, क्षमा प्रार्थी, बस यूं ही बैठ गया था देखने और महसूस करने के लिए कि लाखों गरीब जिनकी जिंदगी अभी भी ट्रेन के दरवाजों पर गुजरती है, कैसा महसूस करते होंगे। धन्यवाद इस संदेश के लिए और देश की रेल व्यवस्था को बेहतर बनाने के लिए। तो दोस्तों, सोनू सूद के इस वीडियो और रेलवे की नसीहत पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं।